सो, सबसे पहले हम बात करेंगे विप्रो लिमिटेड के बारे में। सो, Wipro लिमिटेड बात करें तो उस कंपनी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आया। सो डायरेक्टली उस न्यूज के ऊपर जाने से पहले अगर हम स्टॉक की कुछ परफॉर्मेंस की बात करें, जैसे कि कल के दिन की बात करें तो लगभग हाफ परसेंट की तेजी, पिछले सिक्स मंथ की बात करें तो थर्टीन परसेंट की तेजी, अगर हम साल भर की बात करें तो इसमें भी आपको एक अच्छे खासी तेजी देखने को मिलेगा जो कि ट्वेंटी नाइन से लेकर थर्टी परसेंट की। और अगर आप बॉटम लेवल से देखोगे, मतलब जहाँ से एक्चुअल में आप स्टॉक अपना तेजी दिखाना शुरू किया इस बॉटम लेवल से, तो शायद से ये तेजी आपको फोर्टी से लेकर फिफ्टी परसेंट तक भी देखने को मिल जाएगा। और ये जो इस, इस ये जो सिक्स मंथ एक साल के जो आपको ग्राफ नजर आ रहे हैं, इस बीच में हर एक आईटी स्टॉक की, मतलब हर एक आईटी स्टॉक खास करके जो blue blue chip IT stock है जो कि टॉप लेवल से अच्छे खासे पिटा हुआ है, हर एक ब्लू चिप आईटी कंपनी में, आईटी स्टॉक में आपको एक साल में सिक्स मंथ में एक बहुत ही अच्छे खासी रिकवरी देखने को मिल जाएगा। बट ये तो होगा दोस्तों बहुत ही शॉर्ट टाइम का डेटा। बट अगर आप थोड़ा सा लॉन्ग टाइम के परफॉर्मेंस को देखोगे, जैसे कि पिछले पांच साल की बात करें तो पांच साल वाले के पास भी प्रॉफिट है जो कि लगभग 68% की, बट जिन्होंने इस तेजी को देख के स्टॉक पे बाय किया होगा तो आज भी उनके पास ये स्टॉक यानी कि विप्रो जैसे स्टॉक टॉप लेवल से आज भी आपको 33 से लेकर 35% तक की गिरावट देखने को मिल जाएगा। मतलब जिन्होंने भी टॉप पे बाय किया होगा काफी टाइम 2021 दिसंबर से लेकर अभी 2024 रफली रफली बोल सकते हो कि दो साल से भी ज्यादा हो गए स्टॉक एक बहुत ही गिरावट के बाद एक बहुत ही लंबे कंसोलिडेशन में। और इसके पीछे का रीजन क्या है तो उसके ऊपर भी हम आगे जरूर आएंगे, बट उससे पहले कंपनी में एक इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आया। सबसे पहले उस, हम उस न्यूज को कवर करते हैं और उस न्यूज से दोस्तों इन्वेस्टमेंट, तो अगर हम विप्रो लिमिटेड के फाउंडर की बात करें, जो प्रेम जी की बात करें, अजीम प्रेम जी, तो वो इन्वेस्टमेंट लाइकली बताया जा रहा है कि वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं फिफ्टी से लेकर सेवेंटी मिलियन किसमें, तो इस कैनवा कंपनी में। अगर आपको और डिटेल में जानना है तो आप इस चीज को रीड कर सकते हो कि जो अजीम प्रेम जी है वो फंड इन्वेस्ट में शायद से 50 मिलियन से लेकर 70 मिलियन जो ऑस्ट्रेलिया के जो ग्राफिक डिजाइन जो प्लेटफॉर्म कंपनी है दोस्तों, सो उस कंपनी में। और अगर आपको ये सारी चीजें हमें सोर्सेस यानी कि रिपोर्ट के जरिए देखने को मिले, यानी कि ऑफिशियल न्यूज तो है नहीं। तो अगर आपको और डिटेल में जानना है तो आप चाहो तो और भी डिटेल में स्टडी कर सकते हो। तो अगर इन्वेस्टमेंट अगर करते हैं तो ये कैसे न्यूज होता है, देखो इन्वेस्टमेंट करता है डिपेंड करता है कौन सी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करे। और आपको पता है जो विप्रो जैसे कंपनी है, इतने वेल मैनेजमेंट वाली कंपनी, अगर किसी कंपनी में इस प्रकार के इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ऑब्वियसली उनके लिए, उन कंपनी की ग्रोथ के लिए वो इस प्रकार के आपको इन्वेस्टमेंट करते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर हम इस न्यूज की बात करें तो हम इसे एक पॉजिटिव न्यूज के हिसाब से कंसिडर करके चलेंगे। देन अगर हम बात करें स्टॉक पिछले दो सवा दो साल से कुछ खास परफॉर्मेंस किया नहीं, मतलब आज भी टॉप लेवल से डाउन है, तो उसके पीछे का रीजन है कि इसके खुद के परफॉर्मेंस, अगर आप इसके परफॉर्मेंस को देखोगे तो बाकी ब्लू चिप आईटी कंपनी के कंपेयर में आपको इस विप्रो के परफॉर्मेंस थोड़ा सा खराब ही देखने को मिलेगा। देखो इस टाइम पे अगर आप किसी भी छोटे बड़े ब्लू चिप आईटी कंपनी को देखोगे तो उनकी ग्रोथ में आपको स्लो डाउन ही देखने को मिलेगा। उसके पीछे का रीजन है कि जो आईटी कंपनी उनके जो सबसे बड़े इनकम सोर्स है, जहां से इनके इनकम आते हैं यूरोप, यूएस जैसे कंट्री से, तो उन्हीं में थोड़ा बहुत स्लो डाउन है, जिनके चलते उनके डिमांड में, उनके सर्विस में बहुत ज्यादा स्लो डाउन है और उसकी वजह से वो ठीक से कमा नहीं पा रहे पहले जो कमाते थे उस प्रकार के डिमांड उनके पास है नहीं, और उसी की वजह से ये, ये प्रॉब्लम, ये स्लो डिमांड के स्लो डाउन, ये हर कोई कंपनी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, जो कि हर एक कंपनी में आपको इस प्रकार का देखने को मिल जाएगा। बट विप्रो लिमिटेड की बात करें, इसमें देख सकते हो कि सेल्स तो चलो तीन साल पांच साल में डबल डिजिट से ग्रो किया, बट इस साल तो सिर्फ तीन परसेंट के सेल्स की मतलब सेल्स में ग्रो हुआ है। और अगर प्रॉफिट को देखोगे तो प्रॉफिट तो पिछले दस साल से कुछ खास किया ही नहीं, सात सिंगल सिंगल डिजिट में, और इस साल तो माइनस में कंपनी के प्रॉफिट है। और उसी की वजह से स्टॉक ने भी कुछ मतलब एक साल में परफॉर्मेंस किया, अदरवाइज तीन साल से भी स्टॉक ने कुछ खास परफॉर्मेंस दिखाई नहीं। तो ये जो स्लो डाउन है, अगर आप इसके एक्चुअल नंबर को भी देखोगे तो आप देख सकते हो दो हज़ार बाईस के आसपास इसने जो बाईस हज़ार के सेल्स को अचीव किया था छह क्वार्टर पहले, अभी भी आपको बाईस हज़ार के रेंज में कंपनी का आपको सेल्स देखने को मिलेगा। सेम अगर आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट को देखोगे तो वो भी आपको इसी रेंज में नजर आएगा। और अगर आप इनके आ, क्या कहते हैं नेट प्रॉफिट को भी देखोगे तो वो भी आपको सेम छह सात क्वार्टर से इसी दो हज़ार तीन हज़ार के रेंज में नजर आएगा। ग्रोथ कभी मतलब कुछ भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा। और जब तक आपको पता है कि जब बाजार को क्या चाहिए, ग्रोथ वाली चाहिए कि लगातार आपका सेल्स प्रॉफिट ग्रो होना चाहिए। अगर आप लगातार आपका प्रॉफिट लगातार ग्रो होगा तो स्टॉक प्राइस को भी लगातार ग्रो होने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और इसी के चलते आप देख सकते हो कि स्टॉक काफी टाइम से एक बहुत बड़े लंबे कंसोलिडेशन में, तो क्या इस कंसोलिडेशन में या फिर इस रिटर्न को इस तेजी मतलब इस गिरावट में स्टॉक को निकाल देना चाहिए। देखो अगर आपने गलती से बिना सोचे सोचे समझे स्टॉक को टॉप पे बाय किया होगा जल्दबाजी में तेजी को देख के, और अगर बोलते आप होल्ड करोगे तो सेम स्टेटमेंट मैं इसमें भी इतना ही कहना चाहूंगा, अगर आप होल्ड करोगे तो ये लॉस में निकलने वाली कंपनी है, आज नहीं तो कल ये आपका पैसा जरूर रिकवर करके ये दे सकता है। बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत ही वेल मैनेजमेंट वाली कंपनी है, टॉप थ्री फोर में आने वाली आईटी कंपनी है, और दुनिया में भी देखोगे वर्ल्ड में उसमें भी आपको इनके बहुत बड़े नंबर देखने को मिल जाएगा। तो बहुत बड़ी कंपनी है, तो ऐसा ज्यादा पैनिक करने की जरूरत है नहीं। अगर आप होल्ड करोगे तो आज नहीं तो कल ये जरूर रिकवर कर लेगा। इससे पहले भी काफी बार गिरा है और इससे पहले भी काफी बार इस प्रकार के डिमांड में स्लो डाउन आए, आईटी कंपनी ने इस प्रकार दिक्कतें प्रॉब्लम इससे पहले भी झेला है, तो ठीक है इन चीजों को झेल लेंगे। अब इतना कमबैक हुआ, धीमे धीमे बाकी पूरा भी कमबैक हो जाएगा। तब चाहो तो आप ऑन कॉस्ट निकलने के बारे में डिसीजन आप ले सकते हो। और कोई फ्रेश बाइंग करने के बारे में सोच रहे हैं इस तीस पैंतीस परसेंट डिस्काउंट को देख के, तो एक चीज पहले बोल दूं, ये कंपनी बहुत स्लो चलते हैं। एक तो ब्लू चिप कंपनी है और ब्लू चिप कंपनी चलती स्लो है कि दो साल तीन साल चलेंगे नहीं, उसके बाद ऐसे ऐसे चलेंगे जितना आप तीन साल में चाहते हो वो आपको तीन मंथ में बना के दे देगा। लेकिन फिर भी अगर आप विप्रो में जाना ही है तो विप्रो मतलब क्या है, एक आईटी कंपनी है, वो भी ब्लू चिप आईटी कंपनी, तो इससे भी बड़े बड़े आपको ब्लू चिप आईटी कंपनी मिल जाएगा। तो आप चाहो तो विप्रो को इग्नोर करके आप इन आईटी स्टॉक के बारे में भी विचार कर सकते हो। उनमें से एक स्टॉक की बात करें तो इन्फोसिस लिमिटेड, ये भी विप्रो जैसे ही, फिर विप्रो से भी डबल बड़े साइज की कंपनी। विप्रो तो ढाई लाख करोड़ के मार्केट कैप है, इसके तो पाँच छह लाख करोड़ के मार्केट कैप है, बट इसका क्या परफॉर्मेंस थोड़ा सा अच्छा रहता है।
अगर आप इसकी भी एक साल की परफॉर्मेंस को देखोगे, हाँ इसने भी कुछ खास किया नहीं, विप्रो से भी अगर बॉटम लेवल से देखोगे तो इसने इसने भी एक अच्छे खासे परफॉर्मेंस दिखाया है। और पांच साल की बात करें तो हंड्रेड परसेंट, बट टॉप से जिन्होंने बाय किया इस लेवल, मतलब ये 2021 अक्टूबर से ना आपको हर एक स्टॉक में गिरावट और गिरावट ही देखने को मिल जाए, क्योंकि यहाँ तक ही हमने वो कोविड के बाद जो बुल मार्केट आया था ना, वो बुल मार्केट हमने यहाँ तक देखा था, उसके बाद जो स्टॉक गिरा तो बहुत सारे ऐसे स्टॉक है, अच्छे अच्छे स्टॉक जो कि आज भी डाउन है। इसने तो बहुत अच्छे खासे रिकवर किया था, सत्रह सौ साढ़े सत्रह सौ के आसपास गए थे, बट वो कुछ नेगेटिव न्यूज के चलते स्टॉक तेजी को सस्टेन कर नहीं पाए। तो अगर आप चाहो तो विप्रो के कंपेयर में ये स्टॉक थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस करता है। इस विप्रो से बड़ी कंपनी जरूर है, बट इसकी जो ग्रोथ रहता है, चलने का जो ढंग रहता है, इसका नेचर वो थोड़ा सा अलग है विप्रो से। तो अगर आप चाहो तो Infosys के बारे में जरूर विचार कर सकते हो, बट अभी ब्लाइंडली नहीं जाना है। इसका पता है कि सबसे बड़ा इवेंट जो रहता है क्वार्टर फोर के नंबर, हर कंपनी के हर क्वार्टर नंबर इंपॉर्टेंट रहता है, बट Infosys के हर बार के नंबर इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि बाकी जो कंपनी रहता है वो नंबर के बाद इतना रिएक्शन नहीं दिखाते, दो परसेंट तीन परसेंट ऐसा। बट Infosys दोस्त हर बार नंबर के बाद भयंकर गिरावट देखा, जितना आप सोच नहीं सकते हो कि Infosys जैसे छह लाख करोड़ छह लाख करोड़ वाले मार्केट कैप वाले कंपनी या स्टॉक ऐसा करेक्शन भी दिखा सकता है, वो भी एक दिन में। तो बहुत बड़ा एग्जाम्पल आपके पास ये Infosys कंपनी है। ऑलरेडी देखा जाए Infosys बहुत अच्छे खासे टॉप लेवल से गिरा है, वो भी इसी शॉर्ट पीरियड में। तो डिस्काउंट को देख के मत जाओ। फिलहाल कंपनी के जो नंबर है वो 18 अप्रैल को, और आपको पता है उससे पहले कल के दिन 12 अप्रैल यानी कि कल के दिन की बात करें तो टीसीएस के नंबर आने वाले हैं। तो टीसीएस के नंबर देख लो, टीसीएस के नंबर जिस प्रकार के आता है उससे आप थोड़ा बहुत उम्मीद लगा सकते हो कि जो नेक्स्ट हफ्ते Infosys के नंबर आने वाले वो किस प्रकार के, फिर बाकी जो और भी IT company है जो कि टीसीएस के नीचे आते हैं उनके नंबर भी किस प्रकार के आ सकता है। तो जाना है इस टाइम पे किसी भी कंपनी में मत जाओ जब तक उन कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर ना जाए, खास करके तो Infosys को फोकस बनाकर रखो। कल के दिन देखो कि टीसीएस के नंबर कैसे आता है। टीसीएस के नंबर अगर अच्छा है और बाजार ने अप्रिशिएट किया है शायद से Infosys के भी आ सकता है। अगर Infosys के नंबर, टीसीएस के नंबर खराब आते हैं बहुत और बाजार गिरावट दिखाता है तो माइट भी टीसी Infosys के नंबर भी अगेन फिर से खराब आ सकता है और नंबर के बाद फिर से एक दिन में इस प्रकार के इतने बड़े करेक्शन में स्टॉक दिखा सकता है। तो इसीलिए डिस्काउंट को देख के अभी मत जाओ, फिलहाल दो और एक हफ्ते की बात है, वेट कर लो, क्या पता नंबर खराब आए और ये स्टॉक फिर से आपको पंद्रह सौ की जगह फिर से आपको इसी रेंज में मिले बारह सौ तेरह सौ के आसपास, या फिर इतना ही नहीं दोस्तों, इस टाइम पे किसी भी स्टॉक में जाना है थोड़ा पेशेंस दिखा दो, नंबर तक आ जाना दो, नंबर को देख लो, अगर आपको नंबर अच्छा लगता है उसके बाद बड़ी आराम से इसके बारे में डिसीजन आप ले सकते हो। Wipro हो या Infosys हो, दोनों को दोनों दमदार कंपनी, आप दोनों में किसी ने अगर टॉप पे बाय किया वो लंबी लंबी अवधि अगर होल्ड करेंगे तो आज नहीं तो कल वो आपको जरूर रिकवर करते हुए आपको देखने को मिल जाएगा।
अगला स्टॉक की बात करें तो lti mindtree लिमिटेड, ये भी एक दमदार कंपनी है, टॉप फाइव में आने वाली आईटी कंपनी है। सो lti mindtree की बात करें तो एक इंपॉर्टेंट न्यूज निकल गया है। तो उस न्यूज की बात करें तो lti mindtree ने अनवील कर दिया कॉम्पोजेबल जो स्टोर फ्रंट रहते हैं दोस्तों उनके सोल्यूशन, जो कि आपको सेल्स फोर्स में ये सारी चीजें देखने को मिल जाएगा। तो ये न्यूज कैसे है, ऑब्वियसली कोई भी प्रोडक्ट अगर कोई भी चीज सर्विस कंपनी लॉन्च करता है तो उस कंपनी के बेनिफिट के लिए हमें वो सारी चीजें कंपनी करते हुए देखने को हमें मिल जाते हैं। और हम इस न्यूज की बात करें लॉन्ग टाइम के हिसाब से, ये lti mindtree के लिए ये पॉजिटिव ही न्यूज है। बट अगर हम स्टॉक की परफॉर्मेंस की बात करें तो आपको इतने पॉजिटिव देखने को नहीं मिलेगा, जो कि आप देख सकते हो इन स्टॉक ने भी बाकी आईटी स्टॉक के जैसा इसने भी निचले लेवल से बहुत ही अच्छे खासे रिकवर दिखाई दे, जो कि बॉटम लेवल से देखोगे तो इसने भी 2000 अप्रैल से लेके इस 24 तक इसने भी 50% की रिकवरी दिखाई, जो कि बहुत ही कमाल की रिकवरी। और ऐसा लगा था कि ये भी स्टॉक शायद से कमाल के जहां से गिरा है शायद से उस लेवल तक भी स्टॉक जा सकता है, बट यहाँ पे स्टॉक का मोमेंटम पूरी तरह से बदल दिया। और उसके पीछे का रीजन था, आप देख सकते हो सिर्फ कुछ ही दिनों के अंदर 15 जनवरी के बाद स्टॉक ने एक तरफा गिरावट और गिरावट ही दिखा है। और अगर हम उस गिरावट की बात करें तो lti mindtree जैसा स्टॉक ने 20 से लेकर 22% गिरावट दिखा है, वो भी सिर्फ और सिर्फ कुछ ही दिनों के अंदर। और जो इतने बड़े करेक्शन स्टॉक ने दिखा है वो भी एक तरफा। तो ऐसे नहीं कि बिना रीजन के इस प्रकार के नोज टाइप गिरावट दिखा है, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा रीजन है और वो रीजन है दोस्तों मैनेजमेंट के नेगेटिव कमेंट। जब हमने पिछले क्वार्टर थ्री के नंबर देखने को मिला था तो नंबर इतने खराब नहीं थे, बाकी आईटी कंपनी के जैसे इस प्रकार के नंबर दिखाए थे। बट इंपॉर्टेंट चीज था कि जितने भी ब्रोकरेज हाउस है सबने इस नंबर के बाद उनको डाउनग्रेड कर दिया, हर एक ब्रोकरेज, चाहे कोटक की बात करें चाहे सीएलएसए की बात करें। और उसके पीछे का रीजन है मैनेजमेंट के नेगेटिव गाइडेंस। सो मैनेजमेंट ने कहा कि जो हमारे क्वार्टर थ्री के नंबर आए तो सेम आपको जो क्वार्टर फोर के नंबर देखने को मिलेगा तो वो भी आपको सिमिलर वे, यानी कि जो क्वार्टर थ्री के नंबर आए उसी प्रकार के आपको क्वार्टर फोर के नंबर देखने को मिल सकता है, जिसकी ग्रोथ रहने वाला है 17 से लेके 18% के वो मार्जिन एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। और इसी के चलते उसके बाद जो स्टॉक ने गिरावट दिखाना शुरू किया वो गिरावट अभी भी कंटिन्यू और कंटिन्यू देखने को मिला, और शायद से ये गिरावट और भी गहरी हो सकता है। सो ऐसे कि उस पॉइंट के ऊपर भी हम आगे जरूर आते हैं, बट उससे पहले आप इसके एक्चुअल गिरावट को देख सकते हो। ये तो मैंने रफली आपको यहाँ से दिखाया, बट टॉप से देखोगे तो ये भी एक ब्लू चिप स्टॉक होने के बाद भी टॉप लेवल से 30 से लेकर 35% डाउन है। तो किसमें जाना चाहिए? तो अभी किसी भी स्टॉक में नहीं जाना है दोस्तों। ये जो आप डिस्काउंट देख रहे हो नंबर खराब है तो और भी 10-12% गिर सकता है। और ये स्टॉक अभी स्टॉक सीधा अभी तो 5000 को ब्रेकआउट मतलब ब्रेक ब्रेकडाउन कर ही दिया, तो अगर नंबर खराब आते हैं तो साढ़े चार हजार से लेके चार हजार दो सौ के आसपास भी आ सकता है, जहां से स्टॉक ने अपना रिकवरी दिखाना शुरू किया। दोबारा स्टॉक इस लेवल तक भी आ सकता है। तो उसे थोड़े पैसे दिखा दो, पहले टीसीएस के नंबर देख लो, उसके बाद 18 तारीख को Infosys के देख लो, उसके बाद Wipro के नंबर को देख लो, उसके बाद इसके 24 या 25 को भी शायद इसके नंबर है, तब तक रुक जाओ, नंबर को आ जाने दो, देख लो गाइडेंस क्या दे रहे हैं मैनेजमेंट। अगर नंबर अगर फिर से मैनेजमेंट गाइडेंस खराब देता है तो फिर से स्टॉक इतना गिरा और भी गिरावट दिखा सकता है। तो इसीलिए अगर आपको इन स्टॉक में अभी जाना है तो प्लीज रुक जाओ तब तक, तब तक कंपनी के नंबर ना जाए, नंबर को देख लो, उसके बाद आराम से बड़ी सेफली आप इसमें अपने डिसीजन ले सकते हो। बट कोई अगर ये सोच रहा है कि भाई lti mindtree जैसे स्टॉक में, Infosys जैसे स्टॉक में, Wipro जैसे स्टॉक में टॉप पे बाय किया तो क्या करना चाहिए दोस्तों, ऐसे स्टॉक को कौन लॉस में बेचता है? थोड़े पेशेंस दिखाओगे तो आज ही तो कल ये स्टॉक आपको आपका पैसा रिकवर करके जरूर दे देगा। अच्छी कंपनी, आप इसमें लंबी अवधि के लिए जरूर बने रह सकते हो। आखिरी स्टॉक की बात करें तो कैनरा बैंक, साल भर की बात करें तो 112%, 5 साल की बात करें तो 114% और मैक्सिमम की बात करें तो अभी जाके स्टॉक में रिकवरी आ रहा है। सो कंपनी की बात करें स्टॉक में और भी ज्यादा इसलिए रिकवरी आ रहा है क्योंकि हाल ही में कंपनी के मैनेजमेंट ने वन टू फाइव का स्प्लिट का अनाउंसमेंट करते हुए देखने को मिला। तो जिसके पास है उनके लिए गुड न्यूज है, अगर आपके पास है नहीं तो इस चीज के लिए किसी भी स्टॉक में जरूर जाने की जरूरत है नहीं। अच्छे स्टॉक के साथ बने रहोगे तो इस प्रकार के कॉर्पोरेशन आपको अच्छे स्टॉक में भी फ्यूचर में देखने को मिल सकता है।